ग्रेट मॉर्निंग जी, ग्रेट मॉर्निंग दोस्तों, नमस्कार। Lecture, lecture 3 chapter 7 last lecture, और बड़ा 2-3 मिनट का लेक्चर है। मुझे ऐसा लगा कि लास्ट लेक्चर 2 में कंप्लीट कर देना चाहिए था, कोई बात नहीं। मैं भूपेश आनंद, मैं सीए, मैं सीएस, मैं सीएमए, मैं अमेरिका और मैं लंदन। बेटे मैंने इतने सारे कोर्सेज किए कि अगर आपको मैं नाम बताना शुरू कर दूं तो आप खुद भी भूल जाएंगे और मैं भी भूल चुका हूँ। म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर के लिए मुझे एक मोटिवेशन मिली, किसी ने कहा कि आप इतना कुछ कर रहे हैं, हमारे लिए भी कुछ कीजिए। तो मैंने क्या किया कि चलो इसको रिकॉर्ड करते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट डाल देते हैं पूरा यूट्यूब में। अभी बेटे क्वेश्चन आंसर की सीरीज आने वाली है, उसके बाद शॉर्ट सीरीज आएंगी। मतलब ऐसा ऐसा कुछ मैं बता दूंगा you know in mutual fund distributor examination में कि अगर आप नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड है, नॉन साइंस बैकग्राउंड है, है ना, आर्ट्स के बैकग्राउंड के हैं, आपको मैथमेटिक्स नहीं आता, स्टिल आप सबको अमीर बनना है, पैसे कमाने हैं, तो पैसे कैसे कमाएंगे मैं भूपेश आनंद आपको बताऊंगा। आप बस आज मेरी बात को थोड़ा सा सुनेंगे, 5-6 मिनट का लेक्चर है, ज्यादा है भी नहीं। रजिस्टर ओपन करेंगे और लिखेंगे ऊपर लेक्चर नंबर 3। आज मैंने लिख दिया जी great morning NISM chapter 7 NAV। We have seen what I mean by net asset value, we have seen what I mean by expense ratio in the last lecture. मैंने कहा था इक्विटी ओरिएंटेड में 2.5% और वहां पर 2% ओवरऑल। इंडिविजुअल लिमिट्स नहीं है क्योंकि इंडिविजुअल तो इतने सारे एक्सपेंस हैं। And I have done a calculation on the basis of showing you on the basis of ICICI की पूरी कैलकुलेशंस दिखाई थी। म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर एग्जामिनेशन के लिए कर रहे हैं। आज लेक्चर नंबर 3 है। आप बिल्कुल कमर सीधी करके बैठे हैं और आप लैपटॉप में या डेस्कटॉप में देख रहे हैं। आप मेरे हैं, मैं आपका हूं। Shut the past, cut the future and be in present. मैं आज आपको एक बड़ा प्यारा सा गाना दिखाने वाला हूं दोस्तों, आप हैरान हो जाएंगे उस गाने को सुन के, आपको बड़ा अच्छा लगेगा। वो गाना है ओ सिकंदर ओ सिकंदर तू भी बन सकता है म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर, ओ सिकंदर तेरे भी दिल में अरमान है, तू भी तो करोड़पति बनना चाहता है, करके दिखा।
दिल से अपने दिल के अंदर।
सरस्वती जो है बेटे, पहले अगर आपके पास विद्या का धन आ गया तो सब कुछ आ जाएगा।
क्यों तरसता है तू
विद्या ददाति विनयम, विनयम ददाति पात्रम, पात्रम ददाति विनयम, विनयम ददाति लक्ष्मी। तो मेहनत कर, विद्या को
बंदे जल्द
है करोड़पति बनने की,
औकात है तुझ में भी वो।
तुझ में भी बात है यार, कर सकता है। आज के इस लेक्चर के थ्रू मैं दोस्तों ज्यादा तो वैसे कुछ नहीं, थोड़ा सा ही बताना है क्योंकि सब कुछ ही कवर हो चुका है। ये देखिए जी, मैंने आपकी वर्कबुक को ओपन कर दिया और ऊपर लिखा हुआ था dividend and distributable reserves. I think in today's lecture I have to tell you small small 2 और 3 लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स। First is distributable dividend and distributable reserves. इसका मतलब डिविडेंड क्या होता है और इसको इनकम डिस्ट्रीब्यूशन का नाम क्यों चेंज कर दिया, why SEBI has change the name of dividend, उसको देखेंगे।
अच्छा, डिविडेंड कौन सी म्यूचुअल फंड कंपनीज, कौन सी कंपनीज देती हैं? क्या नेस्ले देती है, क्या इन्फोसिस देती है, क्या रिलायंस देती है, क्या अपोलो देती है, क्या यू नो कैडबरीज देती है, क्या जॉनसन जॉनसन वाले देते हैं, उसको देखेंगे। अगर वो डिविडेंड देना भी चाहते हो तो उनके पास क्या कुछ रिजर्व्स होने चाहिए, क्या प्रॉफिट्स होने चाहिए। बेटे गांव होगा तभी तो चोरी होगी, it means they should have some profits. क्या डिविडेंड देना कंपलसरी है? अच्छा, अगर म्यूचुअल फंड कंपनी ने उन स्टॉक्स में इन्वेस्ट किया और उनको डिविडेंड मिल गया तो म्यूचुअल फंड कंपनीज क्या करेंगी? ये सारी बातों का चर्चा आज मैं dividend and dividend distributable reserves में करूंगा and then I will be discussing with, मैं इसके बाद आपके पास आऊंगा। और दोस्तों मैंने उसके बाद आपको आज एंट्री लोड और एग्जिट लोड की बातें बतानी है। जैसे आप अप्पू घर में जाते हो या सिनेमा हॉल में जाते हो तो आप एंट्री टिकट लेते हो, अंदर जाने की टिकट होती है। पहले म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट करने की टिकट लेनी पड़ती थी, it means you have to pay the entry load. बेटे आजकल सेबी ने बंद कर दिया है, एग्जिट लोड रह गया, उसको देखेंगे what I mean by entry load, what I mean by exit load and what are the reporting requirements, मतलब आपको रिक्वायरमेंट्स को उनको डिस्क्लोज कैसे करना है। आइए, बिल्कुल मजा आने वाला दोस्तों, बहुत मजा आएगा आज के इस लेक्चर के थ्रू। मैं भूपेश आनंद, मैं भूपेश आनंद आपको एक छोटी सी पहले तो कहानी बताऊंगा। कहानी कुछ इस तरह की है कि securities exchange board of India ने, बड़े पापा ने आजकल डिविडेंड का नाम चेंज कर दिया है, इनकम अवेलेबल फॉर डिस्ट्रीब्यूशन का नाम रख दिया है। वैसे बात एक ही है, डिविडेंड का मतलब ही होता था profits which are distributable, which are available for distribute distribution, because share holders are the owners, similarly unit holders are the owners of the mutual fund. अब म्यूचुअल फंड अगर किसी कंपनी में इन्वेस्ट करती है और वहां से उनको डिविडेंड मिलता है तो सवाल आता है डिविडेंड का नाम अब इनकम डिस्ट्रीब्यूशन हो गया। अच्छा एक चीज बताओ, एक गांव में लुटेरे कब आएंगे? एक गांव में लुटेरे तभी आएंगे जब वो गांव समृद्ध होगा, जब वो गांव में गांव वाले अमीर होंगे, जब वो गांव वाले मेहनती होंगे, जब वो गांव वाले बड़ी वेल्थ अर्न कर चुके होंगे, तभी तो लुटेरे आएंगे। अदरवाइज लुटेरे आने का मतलब ही नहीं है। कोई कंगला सा गांव हो उसमें क्या लुटेरे आने, उनके पास खुद खाने को नहीं है गांव वालों के पास, ये क्या लूटेंगे उससे। इट मीन्स इन्फोसिस के पास अगर प्रॉफिट्स होंगे then only Infosys will declare dividend. Nestle India will have can only declare dividend if they have distributable reserves. Apollo Tyres can only dividend declare dividend if they have distributable reserves. Now here mutual fund company or is, is a shareholder of those companies, of those stocks, you know. So my point is, my point is they should have, they should have distributable reserves. तो हम आज बताएंगे कि इससे डिविडेंड दे सकते हैं, इससे डिविडेंड नहीं दे सकते, इससे डिविडेंड दे सकते हैं, इससे डिविडेंड नहीं दे सकते। और अगर डिविडेंड देना भी है तो कंपलसरी नहीं है, बट हाँ अगर एज ए म्यूचुअल फंड आपने डिविडेंड ऑप्शन को ऑप्ट किया हुआ है, कि भाई डिविडेंड मिलेगा तो हमें दे देना, तो उस केस में आपको डिविडेंड मिलेगा। मैं ये कह ही नहीं रहा कि नहीं मिलेगा। आइए थोड़ा सा एक आध बात लिख लेते हैं, फिर हम थोड़ा सा ज्यादा शायद समझ पाएंगे अपनी बातों को। आइए जी, मैं भूपेश आनंद हेडिंग लिख चुका हूं, डिविडेंड एंड डिस्ट्रीब्यूटेबल रिजर्व्स। बेटा दो तीन लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स बताने हैं, लास्ट लेक्चर है चैप्टर सेवन का, मैं पीपीटी से भी कराऊंगा, लेकिन अभी पहले एक आध छोटी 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 बात लिख लें, हेडिंग लिखें dividend and distributable reserves, dividend and distributable reserves. मैंने कहा जी सेबी ने अभी अभी नाम चेंज कर दिया, तो आपको पता होना चाहिए, पेपर में क्वेश्चन आ सकता है कि now the new name as per SEBI in respect of dividend is income distribute distribution. Now the dividend is named as income distribution. In actual we are only distributing the income only. Second is income और dividend will be distributed to those investors who opted for the dividend. कई बार हम ऐसा होता है ना, आपको पता है म्यूचुअल फंड में आप डिविडेंड तब ऑप्ट करते हैं, आप यू कैन ऑप्ट और यू कैन नॉट ऑप्ट। कई बार डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट ऑप्ट कर लेते हैं, कई बार डिविडेंड पे आउट ऑप्ट कर लेते हैं, कई बार डिविडेंड को ऑप्ट ही नहीं करते। इसका मतलब, इसका मतलब अगर आपने डिविडेंड को ऑप्ट किया होगा तभी डिविडेंड मिलेगा। अभी आप लिख लें, फिर मैं धीरे धीरे सारी बातों को, राज को बताऊंगा। राज अभी बाकी है, बात अभी बाकी है। आई थिंक पहला पॉइंट सबने लिख लिया, dividend is equal to income distribution. Second is income और dividend will be distributable to those investors who opted for dividend. Third point is mutual fund just can not distribute income because of valuation gain. बेटा एक बात का ध्यान रखना, मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया था that whenever you want to calculate net assets और whenever you want to calculate assets under management, तो मैंने कहा था आप ऐड कर दो डिविडेंड रिसीव्ड, ऐड कर दो इंटरेस्ट रिसीव्ड, <coughs> फिर मैंने कहा था ऐड कर दो वैल्यूएशन गेन, और फिर मैंने एक्सप्लेन किया था कि वैल्यूएशन गेन का मतलब है अनरियलाइज्ड, अनरियलाइज्ड कैपिटल गेन, मतलब जो शेयर्स में हमें हवा, बुक्स में प्रॉफिट हो गया है, क्योंकि हमने अभी सेल तो किया नहीं, तो एक्चुअली में रियलाइज नहीं किया, वो अनरियलाइज्ड है, बट होने की संभावना है। अगर हमने सच में वो शेयर्स बेच दिए हैं, स्टॉक म्यूचुअल फंड के फंड मैनेजर ने बेच दिए हैं, तो that capital gain has been realised, वो एक अलग चीज है रियलाइज्ड कैपिटल गेन। बट अगर हमने वो डिविडेंड, हमने वो शेयर्स नहीं सेल किए बट उनकी वैल्यू ऊपर हो गई है, that is valuation gain, that is unrealised. बेटे डिविडेंड उसमें से नहीं देना चाहिए क्योंकि वो अभी रियलाइज ही नहीं हुआ, क्योंकि वो हवा हवाई है, क्योंकि वो हवेली लाल के हसीन सपने हैं, क्योंकि वो मुंगेरी लाल के हसीन सपने हैं कि भाई आज हमने एक स्टॉक सौ रुपए का लिया था, वो स्टॉक एक सौ पचास हो गया और हमारे पास पचास हजार स्टॉक शेयर्स पड़े हैं तो हमारे पास इतना प्रॉफिट हो गया, ये होगा फिर ऐसा होगा। जैसे आप कई बार बैठे बैठे कितनी सारी मुंगेरी लाल के सपने बनाते रहते हो कि मैं म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर का एग्जाम क्लियर करूंगा, फिर मैं ये क्लाइंट लेकर आऊंगा, फिर मुझे कमीशन मिलेगी ट्रेल कमीशन, फिर मैं ये भी करूंगा, फिर मैं अमीर हो जाऊंगा, फिर मैं एस डब्ल्यू पी स्टार्ट कर दूंगा, फिर बेटा ये क्या है, ये सपने ही तो हैं।
अभी रियलाइज थोड़ी हुआ है। सिमिलरली मैं आपसे कहता हूं कि capital gain can be of two types, in the one is realise and second is unrealised. कहने का मतलब है अनरियलाइज्ड कैपिटल गेन से आप डिविडेंड नहीं दे सकते, you can only give dividend out of realised gain. ठीक है सर, बहुत बढ़िया बात है, ये क्वेश्चन बार बार आ रहा है। मैंने जैसे अभी अभी एग्जांपल दिया, 100 में से 100 का शेयर 150 हो गया, अगर आपने बेच दिया तब तो रियलाइज गेन होगा, नहीं बेचा और आपको लग रहा है फंड मैनेजर को कि आगे बढ़ेगा, is that's why the reason for that is you are not selling it, then it will be named as unrealised, my dear friend. I think, I think this is, this is the point which I have, I want to discuss. मैं आज आपको एक बात और बता दूं, आपके अगर हम, अ, इसमें देखें वर्कबुक में, तो डिविडेंड एंड डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन में देखिए बिल्कुल स-, अब आपको कहानी समझ आ जाएगी, क्योंकि आपको मैंने जो बताया ना, आपको अंदर की चीज बता दी, आत्मा बता दी, मुगली घुट्टी बता दी 555। अब आपको समझ आएगा मैं क्या कहना चाह रहा था, ठीक है। तो अब आप पढ़ेंगे तो इसको समझ आ जाएगा कि क्या मतलब है, what I mean want to say regard to dividend and what I mean by dividend reserves and what are the distributable profits, why, why it is not impossible, why it is impossible to give from valuation gain. बेटे वैल्यूएशन गेन से आप डिविडेंड नहीं दे सकते, देखो लिखा हुआ है, मैंने तो आपको कहानी के रूप में बता दिया, राजा रानी के कहानी के रूप में बता दिया। अब आपको सारी बातें धीरे धीरे ये लॉजिकली समझ आएंगी। वैसे वर्कबुक को पढ़ने की जरूरत है ही नहीं, आपने मेरा लेक्चर ध्यान से सुन लिया और अभी एमसीक्यूज करा रहा हूँ, एमसीक्यू कर लिया, हो गया काम यार। अब मैं आ गया जी नेक्स्ट कंसेप्ट में, concept of entry and exit load and impact on NAV, बड़ा इंपॉर्टेंट है बेटा। एक जमाना था कि जब आप कहीं एंट्री करते थे, जैसे प्रगति मैदान में एग्जीबिशन लगी है, तो प्रगति मैदान में एग्जीबिशन लगी है तो प्रगति मैदान में किसी एग्जीबिशन में जाने के लिए you have to buy a entry ticket, 5 रुपए की, 10 रुपए की, 50 रुपए की, 100 रुपए की, जैसे सिनेमा हॉल में मूवी देखने के लिए आपको एंट्री टिकट लगती थी। एक जमाना वो भी था जब एक common investor wants to invest in mutual fund, then they have to pay a entry ticket, they have to, they, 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 they have to pay a entry load. Load का मतलब क्या होता है, भार चढ़ दिया उसके सिर पे, मतलब हम उसको जान के कुछ महंगी चीज दे देंगे। मतलब अगर 12 रुपए की नेट एसेट वैल्यू है, एनएवी है, और एंट्री लोड लगा दिया तो वही चीज 12 रुपए 10 पैसे की हो गई। इसका मतलब अब उसको जो यूनिट्स मिलेंगे 12 रुपए के बेसिस पे नहीं मिलेंगे, 12 रुपए 10 पैसे के बेसिस पे मिलेंगे। आप ये बताइए कि अगर उसको 10,000 रुपीज इन्वेस्ट करने हैं, if you want to invest 10,000 rupees, और अगर एक यूनिट की वैल्यू 10 रुपए तो उसको 1000 यूनिट्स मिलेंगे, अगर एक यूनिट की वैल्यू 11 रुपए तो उसको 1000 से कम मिलेंगे, अगर एक यूनिट की वैल्यू एनएवी 12 रुपए तो उसको और भी कम मिलेंगे। इट मीन्स एंट्री लोड में मैं क्या कर रहा हूं, मैं उसका लोड बढ़ा रहा हूं, मैं उसका वजन बढ़ा रहा हूं, मैं एनएवी की वैल्यू को बढ़ा रहा हूं, क्योंकि हम चाहते हैं कि आप जब आओगे तो आपको सब कुछ दिखेगा प्रगति मैदान में, आपका भी आपको बेनिफिट मिलेगा। So we want to increase that load. लेकिन सेबी ने आजकल बड़े पापा ने इस लोड को बंद कर दिया क्योंकि हम पूरी दुनिया को कह रहे हैं कि आप आओ ना, आओ ना, इंडियन म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करो ना, करो ना, करो ना। तो बेटे इसके ऊपर थोड़ा सा लिख लेंगे एक आध लाइन तो मुझे लगता है बड़ा प्यारा रहेगा आपके लिए। आइए जी, concept of entry and exit load. Entry load लिखिए जी। When you are investing in a scheme, पहले जमाने की बात कर रहे हैं, पहले अच्छा पेपर में तो आएगा एंट्री लोड, आजकल सेबी ने बंद कर दिया ना, बट आपको पता तो होना चाहिए what I mean want to say in regard to entry load. Whenever you are investing in a scheme, suppose entry load is one percent, two, two percent मान लेते हैं, तो अगर फे, अगर, अगर एनएवी दस रुपए की है तो दो परसेंट निकालें तो बीस पैसे आएगा। इसका मतलब एक नया इन्वेस्टर अगर आता है और उसको यूनिट्स लेने हैं तो उसको हम एनएवी दस के बेसिस पे यूनिट्स इशू नहीं करेंगे, हम उसका एंट्री लोड ऐड कर देंगे, एक तरह का टैक्स ऐड कर देंगे, एक तरह का उसके ऊपर बर्डन डाल देंगे। अब आप ये बताइए, एक हज़ार रुपये के दस रुपये के बेसिस पे सौ यूनिट आएंगे, और अगर दस रुपये बीस पैसे पे करें तो सौ से कम आएंगे। वही बात मैंने बताने की कोशिश की है कि उसके ऊपर एक बोझा पड़ जाएगा और उसको हम कम यूनिट्स दे रहे हैं, मतलब महंगे यूनिट्स दे रहे हैं, महंगे रेट पे दे रहे हैं। मोटी सी बात, दस रुपए का रेट चल रहा था, अगर हम एंट्री लोड लगाएं तो एनएवी बढ़ जाएगी और उसको कम यूनिट्स मिलेंगे, बट आजकल सेबी ने इसको खत्म कर दिया है। अच्छा एक चीज बताओ बेटा, आपको मैंने आई थिंक बहुत बार बताया कि म्यूचुअल फंड में जब भी आप इन्वेस्ट करते हैं तो it is a long term scheme. पांच से सात साल से पहले इसमें विड्रॉ करना नहीं चाहिए, नहीं तो मत ही करो यार, क्या इन्वेस्ट करना है। और यही थॉट प्रोसेस म्यूचुअल फंड का भी है, और यही thought process as a investor भी होना चाहिए, और यही thought process mutual fund distributor के भी होना चाहिए। तो अब सवाल आता है कि आप अगर एक साल से जल्दी उसको विड्रॉ कर लेते हैं तो आप कोड ऑफ एथिक्स एक्चुअली में फॉलो नहीं कर रहे, क्योंकि हमारा ऑब्जेक्टिव था लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट। बेटे लंबे समय में ही फायदा मिलने वाला है, जल्दबाजी में कुछ नहीं होता बेटे। लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस तभी मिलती है जब आप मेहनत करते हो। तो अगर आप बारह महीने से पहले पहले ही इन्वेस्टमेंट आज की पंद्रह दिन बाद, इन्वेस्टमेंट आज की छह महीने बाद, इन्वेस्टमेंट आज की तीन सौ चौंसठ दिन तक भी अगर आप पैसे विड्रॉ कर लेते हो तो हम इसको जल्दी मानेंगे, हम आपको एग्जिट लोड दे देंगे, हम आपके ऊपर एग्जिट लोड चार्ज कर देंगे। इसका मतलब हम जो एनएवी चल रही है उसको कम कर देंगे ताकि आपको बेनिफिट कम मिले। अगर आप आ रहे हो तो हम एनएवी बढ़ा देंगे, इसका मतलब एंट्री लोड ऐड कर देंगे। अगर आप हमारे को छोड़ के जा रहे हो प्रगति मैदान से तो हम जो एनएवी चल रही है उसको कम कर देंगे, उसकी सेल प्राइस कम कर देंगे, so that it is a disincentive for you that you should not go, you can delay that also. आप पहले लिखिए एग्जिट लोड, फिर मैं बताऊंगा exit load will, will decrease the return of investor. Exit load investor का रिटर्न कम कर देगी, क्यों? क्योंकि हम उसकी सेल प्राइस कम कर देंगे। ठीक है सर, अभी देखते हैं। जैसे मैं एज्यूम करता हूं सेल प्राइस है एनएवी फिफ्टीन रुपीस और अगर एग्जिट लोड है एक परसेंट का, तो बेटे उसको हम पंद्रह रुपए, पंद्रह इंटू एक परसेंट अगर हम करें तो that comes to this point one five, तो हम उसको फोर्टीन पॉइंट एट फाइव रुपीस की एनएवी मान के सेल करेंगे।
एक बच्चा कंफ्यूज हो गया, वो कहता है एंट्री लोड में ऐड करते हैं, एग्जिट लोड में लेस करते हैं। हाँ बेटा आप खुद सोचो ना, आप खुद सोचो म्यूचुअल फंड को बेनिफिट कब होगा? जब वो एक यूनिट होल्डर जा रहा है, उसको हम पंद्रह रुपए दें, पंद्रह रुपए बीस पैसे दें, पंद्रह रुपए पंद्रह पैसे दें या चौदह रुपए पचासी पैसे के हिसाब से दें, अगर एक परसेंट एग्जिट लोड रखें तो। Mutual fund will be only beneficial if selling price is less है पंद्रह का, लेकिन हम मान रहे हैं चौदह रुपए पचासी पैसे है, तो इसको बोलते हैं एग्जिट लोड। तो लिख लें, suppose exit load is one percent, so selling price is equal to fifteen minus fifteen पैसा, that is fourteen point eight five. So it is as a disincentive. Generally हम उन तब लगाते हैं जब आप एक साल से पहला, नाइन्टी परसेंट स्कीम्स में क्या है कि अगर आप बारह महीने से पहले पहले विड्रॉ कर लेते हो, चले जाते हो और अपने पैसे कर लेते हो, तो बेटा इकोनॉमी के लिए भी अच्छा नहीं है, म्यूचुअल फंड के लिए भी इन्वेस्टमेंट अच्छा नहीं है, आपके लिए भी अच्छा नहीं है। इसलिए हम आपको एज ए डिसमोटिवेट करना चाहते हैं और इसका प्राइस कम करना चाहते हैं। तो आइए भूपेश आनंद के साथ बेटे एक बात और लिख ले, आइए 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 मेहरबान, एग्जिट लोड अगर नील है, मान लेते हैं कुछ कंपनीज कहती हैं कि हम नहीं लेते, सेबी कहता है कंपलसरी नहीं है मतलब, तो फिर जितनी एनएवी होगी, जैसे अभी मैंने एग्जांपल दिया था पंद्रह रुपए, उतना ही सेल प्राइस होगा। इट मीन सेल प्राइस अलग है, एनएवी अलग है। इट मीन सेल प्राइस का मतलब है NAV minus exit load. I think आप बात समझ रहे हैं, ठीक है सर, बहुत ही बढ़िया। In case the investor exit prior to twelve months, generally मैंने कहा जनरली बारह महीने का एक हमने बेंचमार्क रखा है कि भैया इससे पहले नहीं जाना, अगर जाओगे तो जेल की रोटी खानी पड़ेगी, जेल का पानी पीना पड़ेगा, एग्जिट लोड देना पड़ेगा, एग्जिट लोड देना पड़ेगा। ठीक है सर, बहुत बढ़िया। तो आज मैंने दो लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स कंप्लीट कर दिए। आइए ना, आइए मेहरबान, मैंने इसकी बड़ी प्यारी प्यारी स्लाइड्स बनाई हैं, बड़ी मेहनत की है बेटे, आप सोच भी नहीं सकते कि यार मैं फ्री में सारे लेक्चर्स अपलोड कर रहा हूँ, है ना। बाकी सबने भी किया, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन उन्होंने जिस तरह से कराया और जिस तरह से मैं करा रहा हूँ, फुल एनर्जी के साथ, हैंड रिटन स्लाइड्स के साथ, पीपीटीज के साथ, वर्कबुक के साथ, रियलिटी में टच करके, म्यूचुअल फंड की साइट दिखाकर, एमफी की साइट दिखाकर, जिससे कि आपका ओवरऑल ग्रोथ हो। खाली पेपर थोड़ी पास करना है, पेपर तो हजारों कर दिए तभी अमीर थोड़ी बने आप। अमीर बनने के लिए नॉलेज चाहिए, नॉलेज के लिए रियलिटी को टच करना कंपलसरी है। ठीक है जी, ये देखिए डिविडेंड एंड डिस्ट्रीब्यूटेबल रिजर्व्स, मैंने कहा था कंजर्वेटिज्म अप्रोच। कंजर्वेटिज्म मतलब हम डिविडेंड कम देंगे क्योंकि जब प्रॉफिट्स होंगे और जब हमारी मर्जी होगी तभी देंगे। ठीक है जी, should be followed along with this. This is conservatism. क्या है कि वैल्यूएशन गेन से हम डिविडेंड नहीं देंगे, हमें लग रहा है प्रॉफिट होगा बट क्या पता ना हो, तो ठीक है जी वो करेंगे, इसको पढ़ेंगे। अब देखिए जी, इसके साथ मैंने आपको कराया concept of entry load and exit load. SEBI has banned Entry load, so sale price needs to be same as NAV. ठीक है सर, बहुत बढ़िया। As applicable, while changing, while charging exit load, no distinction will be made among unit holders on the basis of amount of subscription. ऐसा नहीं है कि किसी ने 1000 यूनिट सप्लाई किए हैं, किसी ने 10,000 किए हैं, किसी ने 1 लाख यूनिट्स किए हैं, तो हम 1 लाख यूनिट्स वाले पे लगाएंगे, 1000 वाले पे नहीं लगाएंगे। नो, सब, सब एक जैसे हैं, सब एक जैसे हैं। No exit load will be charged on bonus units and units allotted to on the reinvestment. मतलब बोनस का मतलब होता है जो फ्री में यूनिट्स मिल जाए। अभी नेक्स्ट चैप्टर में बताऊंगा तो उसमें एग्जिट लोड नहीं लगेगा, अभी देख लेंगे। Exit load have to be credited back to the schemes. ठीक है सर, तो आइए मैं लास्ट पॉइंट बताने जा रहा हूं बस बेटे, आज के इस लेक्चर के थ्रू लास्ट बात बताने जा रहा हूं आपको। कुछ बातों का की अकाउंटिंग एंड रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट्स हैं कि आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। अच्छा, अगर आप लिख लेते हैं ना तो इसमें क्या है, सारी बातें अंदर तक चली जाती हैं। <coughs> तो last learning objective chapter number 7 खत्म होने वाला है, 4 ही चैप्टर रह गए, 5 रह गए। इसके बाद की accounting and, and and reporting requirements, मतलब कुछ ऐसी रिक्वायरमेंट्स हैं जो आपको अकाउंटिंग में और रिपोर्टिंग में ध्यान रखनी है। पहली बात मैंने आपको बताया था ना कि एक कंपनी की एक एएमसी होती है, उसकी बड़ी सारी स्कीम्स हो सकती हैं। अच्छा, अब स्कीम्स अलग-अलग होती हैं, उनके पास एयूएम अलग होते हैं, एसेट्स अंडर मैनेजमेंट अलग है, उनके ऑब्जेक्टिव्स अलग हैं, तो सभी स्कीम के अकाउंट्स अलग-अलग बनाने चाहिए। मतलब एक्सिस म्यूचुअल फंड का लार्ज कैप स्कीम है, मिड कैप स्कीम है, बैलेंस स्कीम है, लिक्विड स्कीम है, फंड टू फंड स्कीम है, इंडेक्स स्कीम है। मैं कहता हूं जितनी भी स्कीम्स हैं, मान लेते हैं 50 स्कीम्स हैं, then Axis Mutual Fund has to maintain, has to do accounting separately for all the 50 schemes. और इसकी जिम्मेवारी है ट्रस्टीज की। इसका मतलब दो तरह की अकाउंटिंग होगी, एक तो एएमसी की अकाउंटिंग होगी और एक स्कीम्स की अकाउंटिंग होगी। स्कीम्स की जो अकाउंटिंग है वो ट्रस्टीज की जिम्मेवारी है, इसका ऑडिटर अलग होना चाहिए, और जो एएमसी की अकाउंटिंग है वो अलग है, उसका ऑडिटर भी अलग होना चाहिए। तो यही बात लिखिए, ए पॉइंट लिख लीजिए बेटा, याद रहेगा। खाली पढ़ोगे तो उस दिन क्या पता याद आए ना आए, आप खाली लिख लोगे, भले इसके बाद ना भी पढ़ो, याद रहने वाला है। Accounts of schemes to be maintained separately from accounts of AMC. पहली बात तो ये समझना है, accounts of schemes to be maintained separately from the accounts of AMC. Scheme accounts are handled by trust, मतलब जितनी स्कीम्स है वो ट्रस्ट हैंडल करेगा। AMC accounts are handled by AMC. ठीक है सर, बहुत ही बढ़िया, लिख लो बेटे। बेटे मैं यकीन से कह रहा हूं, अगर इसके बाद नहीं भी पढ़ा और सीधा पेपर देने चले गए क्योंकि आपने लिखा है, तब भी आप पास हो सकते हो। आइए, different auditors for both the schemes, मतलब स्कीम्स के ऑडिटर्स अलग होंगे और एएमसी का ऑडिटर अलग होगा, सो that हम वी कैन फाइंड आउट कि इंटरनल कंट्रोल है या नहीं। और लास्ट बात बताने वाला हूं बेटा, आपको पता है मैंने कहा था कि फंड्स अलग-अलग प्रकार के होते हैं, उसमें से कहा था कुछ फंड्स ऐसे होते हैं जो लिक्विड होते हैं, कुछ फंड्स होते हैं जो इंडेक्स होते हैं, कुछ फंड्स होते हैं जो डेट फंड्स होते हैं। बेटा इन चार फंड्स में मैं रिपीट करता हूं, liquid funds, debt funds, liquid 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 liquid, मतलब जो लिक्विड सिक्योरिटीज में, मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स में बेटे वहां तो एक एक पैसा, एक एक पैसा क्या, point zero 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 one पैसा भी बड़ा प्रीशियस होगा, क्योंकि वहां करोड़ों इतनी ह्यूज अमाउंट का ट्रांजैक्शन हो रहा है। और अगर आपने एक फोर्थ डेसिमल प्लेस में भी चेंज कर दिया तो हजारों रुपए, लाखों रुपए आ जाएंगे। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए सेबी ने कहा कि अगर आप इंडेक्स फंड है, अगर आप लिक्विड फंड है और अगर आप डेट फंड है, तो आपको नेट एसेट वैल्यू जो आप बताते हो every day, that has to have four digits, four decimal places होने चाहिए। जैसे मैंने लिखा यहाँ पर 20.7635, you have to give four decimals. आप राउंड ऑफ नहीं कर सकते, चार के बाद राउंड ऑफ कर लो। बट हाँ, अगर आप इंडेक्स नहीं हो, अगर आप लिक्विड नहीं हो, अगर आप डेट फंड नहीं हो, तो दो डिजिट तक एनएवी होने चाहिए। वही बात मैंने नीचे लिखी है, पेपर में बार बार आ रही है बेटा। In case of balance fund and equity fund, NAV to be published for two decimal places. तो बेटे बड़ा प्यारा सा पॉइंट है, मैं मानता हूं कि आप लिख रहे हैं क्योंकि आप मेरे हैं यार। लिख लो बेटा, लिखो लिखो मेरे बेटे, लिखो। इंडेक्स में, लिक्विड में और डेट में, इंडेक्स में, लिक्विड में और डेट में, इंडेक्स में, लिक्विड में और कौन कराएगा? बार बार रिपीट कर रहा हूं, बार बार बोल रहा हूं, आप मेरा लेक्चर भी सुन लोगे तो आपके दिमाग में चला जाएगा। इतनी एनर्जी लगा रहा हूं, क्यों? क्योंकि मुझे आपसे प्यार है। इंडेक्स में, इंडेक्स में, इंडेक्स में, इंडेक्स में, इंडेक्स में, लिक्विड में, लिक्विड में, लिक्विड में, डेट में। आप इसमें देखें तो इनमें चार डिजिट्स तक, डेसिमल के बाद चार डिजिट तक एनएवी प्रेजेंट करनी है और बाकी बैलेंस में और इक्विटी में दो डिजिट तक भी कर सकते हैं। बेटे यही बातें हैं, आप आराम से अगर देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। मैंने इसको वर्क बुक से भी करा दिया, लो बेटा वर्क बुक से ले लो, ले लो। तो I think समझ आ गया। चैप्टर नंबर सात हमने कंप्लीट कर दिया और अभी क्वेश्चंस मैं कराऊंगा। रात अभी बाकी है, बात अभी बाकी है। आप मेरे लेक्चर्स खाली सुन ही लें, हल्का फुल्का नोट भी कर लें और वो क्वेश्चंस कर लें, नॉलेज भी आएगी, मज़ा भी आएगा, मोटिवेशन भी आएगी। बेटे खड़े होकर पढ़ा रहा हूँ, कोई बैठ के नहीं, पूरा सूट वूट पहन के। बेटे क्या करता हूँ मैं, आपसे प्यार करता हूँ। Be happy, be jolly, be cheerful.